नमस्कार दोस्तों, कैसे हैं आप लोग? 2 दिसंबर 2020 के डेली एडिटोरियल डिस्कशन में आपका स्वागत है। देखते हैं कौन-कौन से आर्टिकल्स आज हम डिस्कस करेंगे। देखिए, पहला आर्टिकल तो बहुत ज़्यादा साइकोलॉजिकल है, इसमें ज़्यादा घुसने की जरूरत है नहीं। The pernicious idea of exclusive belonging, यहाँ पे मल्टीप्लिसिटी की बात हो रही है, मल्टी कल्चरलिज्म की बात हो रही है। यानी इंडिया में होता ही है कि अगर आप बंगाली हो तो आप उड़िया नहीं हो सकते, अगर आप हिंदू हो तो मुस्लिम नहीं हो सकते। तो कुल मिला के आपके रीजन के हिसाब से, आपकी एथनिसिटी के हिसाब से, आपकी हिस्ट्री, जिस जगह पे आप रह रहे हो उसकी हिस्ट्री के हिसाब से आपकी एक आइडेंटिटी फिक्स हो जाती है, और वो आइडेंटिटी आपको बाकी आइडेंटिटी से मिलने नहीं देती है, चाहे वो लैंग्वेज के आधार पे हो, चाहे वो धर्म के आधार पे हो, चाहे वो कास्ट के आधार पे हो। तो इस तरीके की बातें बताई गई इस आर्टिकल की, इसलिए हम लोग के लिए इतना इंपॉर्टेंट ये है नहीं। नेक्स्ट आर्टिकल पे आते हैं, the last straw is being further disabled. यहाँ पे देखिए एक पर्टिकुलर इवेंट को लेके, एक पर्टिकुलर इशू को लेके Disabled पर्संस के पास जो भी राइट्स अवेलेबल हैं उसकी बात की गई है। देखिए, फादर स्वामी करके एक पर्सन है, 83 ईयर ओल्ड एक्टिविस्ट है, इनको पार्किंसंस डिजीज है और अभी के लिए जेल में बंद है। किसके, किस इशू में? तो जो भीम कोरेगांव वायलेंस हुआ था ना 2018 में, उसके इशू में इन्हें बंद कर रखा है जेल में। अभी जेल में इनको पानी पीने के लिए ग्लास से पानी नहीं पी सकते, तो इनको स्ट्रॉ की जरूरत थी, तो इनको स्ट्रॉ नहीं प्रोवाइड किया गया। तो जब इनको स्ट्रॉ नहीं प्रोवाइड किया गया और बहुत डिले किया गया इनको स्ट्रॉ प्रोवाइड करने में, तो कहीं ना कहीं जो हमारा जस्टिस डिलीवरी सिस्टम है, हमारे जो प्रिजन्स हैं, वो हमारे Disabled पर्सन्स की तरफ कैसे रिएक्ट करते हैं, उनके साथ कैसे डील करते हैं, ट्रीट करते हैं, इसको यहाँ पे काफी क्रिटिसाइज किया गया है। इंटरनेशनल कन्वेंशन से इसको जोड़ा गया है और ये बताया गया जो हमारा खुद का कन्वेंशन है, जिसको आप बोलते हो rights of persons with disability act 2016, उसमें भी डायरेक्टली आप कह सकते हैं इनडायरेक्टली लिखा हुआ है कि Disabled पर्सन भले ही वो प्रिजन में हो, आपको उनको उनके बेसिक ह्यूमन राइट्स अवेलेबल कराने, बट वो अवेलेबल नहीं कराए जा रहे हैं। तो इससे रिलेटेड पॉइंट्स बताए गए, इन पॉइंट्स को देखेंगे। नेक्स्ट है भाई regional priorities. SCO serves India's quest for geopolitical balance and regional engagement. Recently SCO की हेड ऑफ गवर्नमेंट की मीटिंग को इंडिया ने होस्ट किया है, हालांकि इंडिया ने इसको वर्चुअली होस्ट किया है, रियल में सामने सामने होस्ट नहीं किया है। तो यहाँ पे क्या इंटरनेशनल फैसेट्स निकल के आ रहे हैं उसके बारे में बात की जाएगी, तो एक इस आर्टिकल को हम लोग देखेंगे। नेक्स्ट बात करते हैं सो प्रोग्रेस। देखिए डब्ल्यू एच ओ की investigation शुरू हो गई है ये पता करने के लिए कि कोरोना वायरस का ओरिजिन कहां से हुआ। अगर इससे पहले एक और स्ट्रेन था कोरोना वायरस का, SARS corona virus. SARS corona virus animal से आया था और 2003 में सार्स के आउटब्रेक के कुछ हफ्तों के अंदर ही डब्ल्यू एच ओ ने पता कर लिया कि ये सार्स कोरोना वायरस एनिमल से आया है, चाइना से निकला है। लेकिन जब बात की जाती है कोविड नाइनटीन की, नोवल कोरोना वायरस कोविड नाइनटीन को आए हुए 11 महीने हो चुके हैं, 11 महीने से तरखाट मचा रहा है ऑलमोस्ट ये वायरस और अब तक इसके ओरिजिन नहीं पता चल पाए हैं। बट कहीं ना कहीं डब्ल्यू एच ओ investigation कर रहा है, तो ये investigation कितने अच्छे तरीके से हो जाए इसके लिए रिस्पॉन्सिबल होना जरूरी है। चाइना जैसी कंट्रीज को मदद करना जरूरी है, लेकिन चाइना जैसी कंट्रीज के यहाँ पे कोई ट्रांसपेरेंसी है नहीं, वो हर चीज को दबा के रखते हैं। तो देखते हैं आगे आने वाले समय में डब्ल्यू एच ओ कितना अच्छा काम कर पाता है।
फिर बात करते हैं why business barons should not run banks. देखिए इस आर्टिकल को अभी के लिए मैं डिस्कस नहीं कर रहा हूं, इससे रिलेटेड इसमें जो बहुत से पॉइंट्स दिए गए मैं पहले आपको बता चुका हूं। मैंने आपको बताया था ना कि एक न्यूज आई थी कि बिजनेस न्यूज क्या आरबीआई की एक कमेटी का प्रपोजल था। प्रपोजल क्या था कि जो बड़े-बड़े बिजनेस एंटरप्राइजेस हैं इनको बैंकिंग लाइसेंस दिया जाए। और वहां पे मैंने आपको ये भी बताया था कि ये जो बड़े-बड़े बिजनेस हैं ना, ये ग्रीन फील्ड बैंकिंग प्रोजेक्ट्स को डेवलप नहीं करेंगे, ये जो ऑलरेडी पब्लिक सेक्टर बैंक्स हैं इनके स्टेक्स को खरीदेंगे। तो यहाँ पे वही पॉइंट्स बताए गए हैं कि बिजनेस बैरन्स को बैंक रन क्यों नहीं करने देना चाहिए। अभी के लिए डिस्कस नहीं कर रहा हूं, काफी सारे पॉइंट्स मैं डिस्कस कर चुका हूं, ऑलरेडी टाइम भी नहीं है। No leverage for Biden on Iran, यहाँ पे यही बताया गया है कि ईरान के न्यूक्लियर साइंटिस्ट के हेड को फखरीजादे को मार दिया मोसाद ने। उसके बाद बाइडन का ईरान के साथ डिस्कशन कर पाना, नेगोशिएशन कर पाना, ये और मुश्किल हो गया। और कई पॉइंट्स पहले बताएं, इसलिए यहाँ पे डिस्कस नहीं कर रहा हूं। ये वाला आर्टिकल में इंपॉर्टेंट पॉइंट्स मैं आपको बताऊंगा, मुझे ऐसा लगता है कि ये पॉइंट्स आप कहीं कोट कर सकते हो। विनर्स हू डिसअपॉइंट, देखिए ऐसा बहुत बार हुआ है कि नोबेल पीस प्राइज किसी एक लीडर को दिया गया और उस लीडर को नोबेल पीस प्राइज आपने दिया और बाद में उसने कोई ऐसा काम कर दिया हो जो कि उसके नोबेल पीस प्राइज मिलने वाला ना हो। अभी देख ले अबी अहमद नाइजीरिया में क्या हो रहा है, ठीक है, सॉरी इथोपिया में क्या हो रहा है। तो इथोपिया के प्राइम मिनिस्टर अबी अहमद ने टिग्रे रेबल्स के अगेंस्ट ऐसी जंग सी छेड़ दी कि हजारों की तादाद में लोग रिफ्यूजी बन गए हैं, थाउजेंड्स में डेथ होंगी। तो यहाँ पे क्या अबी अहमद को नोबेल पीस प्राइज मिलना चाहिए? तो यहाँ पे कुछ ऐसे एग्जाम्पल्स दे रखे हैं जहां पे लीडर्स को नोबेल प्राइज दिया है और जबकि वो नोबेल प्राइज के लायक नहीं थे। तो वो कौन-कौन से लीडर्स हैं उनके बारे में मैं आपको बताऊंगा। लीडर्स के नाम याद रखिएगा और क्यों वो नोबेल प्राइज के लायक नहीं थे ये याद रखिएगा, कहीं ना कहीं आपको ये इंफॉर्मेशन कोट करने में काम आएगी। तो आगे बढ़ने से पहले फ्रेंड्स, वीडियो पर लाइक का बटन, अगर अब तक आपने चैनल को शेयर और सब्सक्राइब नहीं किया हो तो कर दीजिए। मेरे द्वारा बनाई गई और वीडियोस को देखने के लिए आप चैनल पे ज्वाइन बटन दबा के मेंबर भी बन सकते हैं, उससे मेरी थोड़ी हेल्प भी हो जाएगी। इंस्टाग्राम पे फॉलो कर लीजिए, आपकी जेन्युइन डाउट से जवाब दूंगा। टेलीग्राम ग्रुप ज्वाइन कर लीजिए, वहां पे आपको लेक्चर की पीडीएफ मिल जाएगी। तो lost straw is being further disabled. Denying a prisoner with disabilities his recognized right is a legal wrong and a display of a lack of compassion. देखिए काफी सारा आउटरेज है। फादर स्टैन स्वामी को, जो कि जेल में बंद है, एक सिपर और एक स्ट्रॉ नहीं दिया गया, यानी पीने वाला एक पाइप, एक स्ट्रॉ उनको नहीं दिया गया। जो फादर स्वामी है, he is an 83 year old activist, okay, nonagenarian, octogenarian है, ऑक्टोजेनेरियन मतलब जो अपने एटीज में। इनको पार्किंसंस डिजीज है। नेशनल investigation एजेंसी ने इनको अक्टूबर में अरेस्ट किया। क्यों? Because he was allegedly involved in 2018 Bhima Koregaon violence. और जिस लॉ के अंदर इनको अरेस्ट किया गया है वो unlawful activities prevention act of 1967। ये बहुत डेंजरस लॉ है, इसके अंदर अगर आप चले गए ना जेल में, बेल भी ना मिलेगी।
इनको बंद किया गया इस समय पे मुंबई के तलोजा प्रिजन में। ओके, जब स्वामी वहां पे बंद थे, इन्होंने बोला, इन्होंने एक एप्लीकेशन करी अपने लॉयर के थ्रू कि भाई देखिए मेरे को पार्किंसन डिजीज है, मैं ग्लास से पानी नहीं पी सकता, मुझे एक सिपर एक स्ट्रॉ की जरूरत है। 20 दिन तक इनकी एप्लीकेशन को डेफर रखा गया और 20 दिन के बाद एनआईए ने कोर्ट को इन्फॉर्म किया कि हमारे पास सिपर या स्ट्रॉ नहीं है। सिपर या स्ट्रॉ एक रुपए का आता है मार्केट में, कोई भी खरीद के दे सकता है। बाद में सुनने में आया था कि जेल अथॉरिटीज ने अवेलेबल करवा दिया था, इनके लॉयर्स ले आए थे इनके लिए, जो भी बात हो। लेकिन कहीं ना कहीं यहाँ पे बोला क्या जा रहा है, बोला यह जा रहा है कि एक Disabled person को, नो मैटर उसने कितना भी गलत किया हो, यहाँ पे गलत तो सही की बात नहीं करी जा रही, यहाँ पे ये बात नहीं करी जा रही है कि भाई वो पर्सन निर्दोष है या वो पर्सन दोषी है, कोई पर्सन निर्दोष है या कोई पर्सन दोषी है, इस चीज को पता करने का अधिकार सिर्फ हमारी जुडिशरी के पास है। तो हम एज एन इंडिविजुअल नागरिक इस बात पर कमेंट नहीं कर सकते कि एक पर्सन निर्दोष है दोषी है। लेकिन एक पर्सन के बेसिक राइट्स की बात की जाए और एक ऐसे पर्सन के बेसिक राइट्स की बात की जाए जो ऑलरेडी डिसेबिलिटी से सफर कर रहा है, इस चीज के बारे में यहाँ पे बात करना जरूरी है। हमारी जो जेलों की हालत है, ऑलरेडी जेल में लोग बहुत ज्यादा ओवर क्राउडेड हैं, अंडर फंडेड हैं, तो मतलब प्रिजन एनवायरनमेंट्स को सुधारने के लिए पैसे तक नहीं है। तो भैया इंडिया की जेल को अगर आप यूएसए की जेल से कंपेयर करोगे तो आपको लगेगा कि इंडिया की जेल कम से कम 40, 50 से 60 साल पीछे यूएसए से। इनफैक्ट आज से 50 साल पहले की भी यूएस की जेल इंडिया की प्रेजेंट जेल से अच्छी ही होंगी। तो कहीं ना कहीं अगर आप Disabled person की राइट्स की बात करो, भले ही वो Disabled person जेल में बंद हो, तो भी उनके कुछ ना कुछ राइट्स हैं, और ये राइट्स इंटरनेशनल कन्वेंशन में भी दिखते हैं और डोमेस्टिक लॉज में भी दिखते हैं। फॉर एग्जाम्पल इंटरनेशनल लॉ में एक कन्वेंशन है, UN convention on the rights of persons with disability, CPRD, which applies to all persons with disability, including the detainees and prisoners, and to which India is a signatory. मतलब ये जो UN convention on the rights of persons with disability, जिसको आप सीपीआरडी बोलते हो, ये उन सारे डिटेनीज और प्रिजनर्स पे अप्लाई करता है जिनके पास कुछ डिसेबिलिटी है। इंडिया ने इस यूएन कन्वेंशन सीपीआरडी को साइन किया है और कहीं ना कहीं इसको साइन करने के चलते ये कन्वेंशन इंडिया की अथॉरिटीज के ऊपर एक पॉजिटिव ऑब्लिगेशन लेके आता है कि आपके जो भी प्रिजनर्स हैं जो डिसेबिलिटी से सफर कर रहे हैं, उनको आप थोड़ा ह्यूमन राइट्स के हिसाब से टैकल करिए। तो to ensure that prisoners with disabilities are on equal basis with other entitled to guarantees in accordance with international human rights law. यानी एक Disabled person और एक वेल ऑफ पर्सन, ऑब्वियसली बात है जेल में एक वेल ऑफ पर्सन और एक Disabled person को आप कंपेयर नहीं कर सकते, तो कहीं ना कहीं उस Disabled person को आपको कुछ एक्स्ट्रा बेनिफिट्स देने पड़ेंगे ताकि वो डिग्निफाइड तरीके से जी सके। उसके बाद वो Disabled person he should be treated in compliance with the objectives and principles of the convention, including by provision of reasonable accommodation. मतलब उसको रीजनल अकोमोडेशन देना, प्रॉपर तरीके से उसको ट्रीट करना, ये सब बातें यहाँ पे कही गई हैं। और भाई यहाँ पे एक और चीज है, एक Disabled पर्सन को अच्छी तरीके से जीने के लिए ऑक्सिलरी एड्स की जरूरत पड़ती है। ऑक्सिलरी एड्स का मैं आपको एग्जाम्पल बताता हूं। मान लीजिए दोस्तों किसी को हियरिंग डिसेबिलिटी होता है ना कि कभी-कभी हमारे घर में जो हमारे नाना होते हैं, नानी होती है, उनको नहीं सुनाई पड़ता, बूढ़े एज में प्रॉब्लम हो जाती है, तो उनके पास एक मशीन होती है जो वो कान में लगा लेते हैं तो उनको सुनाई पड़ जाता है आसपास के लोग क्या बोल रहे हैं। तो इसको आप बोल सकते हो सॉर्ट ऑफ ऑक्सिलरी एड। जो पर्सन Disabled है, बूढ़ा है, उसको ऑक्सिलरी एड की जरूरत पड़ती ही पड़ती है। तो भले ही आपके प्रिजन में कोई Disabled पर्सन बंद है, एक ऑक्सिलरी एड को एक्सेस होना उस प्रिजनर की इनहेरेंट डिग्निटी का पार्ट है और वो उसको अवेलेबल कराई जानी चाहिए, जो कि उसके बिना वो अपनी डेली लाइफ को प्रॉपर तरीके से नहीं जीत पाएगा। और अगर इस प्रकार की ऑक्सिलरी एड्स भी उसको अवेलेबल नहीं कराए जाते हैं, मतलब स्टेट अपने ऑब्लिगेशन से पीछे हट रहा है। स्टेट उन पर्सन्स को और फर्दर टॉर्चर, क्रूअल और इनह्यूमन डिग्रेडिंग ट्रीटमेंट को सब्जेक्ट कर रहा है, जो कि गलत है। ये नहीं होना चाहिए। उसको बेसिक ह्यूमन राइट्स मिलने चाहिए जो कि उसको नहीं दिए जा रहे हैं। फिर आप देखिए ये जो ऑब्लिगेशंस दे रखे हैं इस यूएन कन्वेंशन ऑफ सीआरपीडी के अंदर, इनको सपोर्ट करते हैं, इनको कॉम्प्लीमेंट करता है कौन? Provision of article 10 of international covenant on civil and political rights, जिसको आप आईसीसीपीआर भी बोलते हो। तो आईसीसीपीआर में भी Disabled पर्सन के लिए फेवर में बातें लिख रखी हैं। फिर Nelson Mandela rules, Nelson Mandela rules को यूएन जनरल असेंबली ने 2015 में अप्रूव किया। क्या बोलते हैं Nelson Mandela rules? Minimum rules for the treatment of prisoners. Standard minimum rules for the treatment of prisoners also requires that the prison administration make all reasonable accommodation and adjustment to ensure that prisoners with physical, mental or other disability have full and effective access to prison life on equitable basis. यानी कि ये नेल्सन मंडेला रूल्स जिसको यूएन जनरल असेंबली ने अप्रूव कर रखा है 2015 के रेजोल्यूशन के थ्रू, ये बोलते हैं कि प्रिजनर्स को कुछ ऐसे स्टैंडर्ड बेनिफिट्स दिए जाने चाहिए जो उसकी लाइफ को अच्छा बनाए, उसको रीजनेबल अकोमोडेशन देना, प्रॉपर एडजस्टमेंट देना, फिजिकल मेंटल डिसेबिलिटी को हटाना, एक्सेस टू प्रिजन लाइफ होना चाहिए ऑन एन इक्विटेबल बेसिस। तो ये सब चीजें होनी मैंडेटरी हैं। ये कौन बोलता है? ये नेल्सन मंडेला रूल्स बोलते हैं। फिर उसके बाद देखिए, अगर आप भारत के संविधान की बात करिए तो भारत के संविधान में भी Disabled पर्संस को आर्टिकल 14 के अंदर और आर्टिकल 21 के अंदर राइट्स मिले हुए हैं। सीधे सीधे भले ही ना बात करें, बट पर्संस विद डिसेबिलिटीज को आर्टिकल 14 और आर्टिकल 21 के अंदर राइट्स मिले हैं। और फिर एक अलग से इंडियन लेजिस्लेटिव एक्ट भी है जो इन Disabled पर्संस को राइट देता है, इसका नाम है rights of persons with disability act 2016। Rights of persons with disability act C CRPD, UN convention CRPD को इंडिया में अप्लाई करता है और ये बोलता है that persons with disability enjoy the right to equality, life with dignity and respect for integrity equally with others. इनके खिलाफ डिस्क्रिमिनेशन नहीं होना चाहिए। ओके, तो ये सब बातें यहाँ पे बोली गई हैं। फिर right of persons with disability act state government के ऊपर एक और रिस्पॉन्सिबिलिटी रखता है कि स्टेट गवर्नमेंट वो सारे नेसेसरी स्टेप्स लेगी जो कि पर्संस विद डिसेबिलिटी को बचाने में काम आएंगे। किससे? From torture, from cruel, inhuman और डिग्रेडिंग ट्रीटमेंट।
ठीक है, फिर इन पर्सन्स विद डिसेबिलिटी को जेलों में रीजनेबल अकोमोडेशन भी अवेलेबल करवाया जाए, ये भी दे रखा है rights of persons with disability के अंदर। और ऑब्वियस ही बात है, अगर किसी एक पर्सन को पार्किंसन डिजीज है तो Parkinson disease rights of persons with disability की एलिजिबिलिटी को पूरा करता है। ओके, तो basically rights of persons with disabilities में साफ तौर पे ये नहीं लिखा है कि प्रिजन में बंद लोगों के लिए क्या किया जाएगा, बट कहीं ना कहीं rights of persons with disability act में ये लिखा है कि अगर एक Disabled person किसी सीवियर प्रॉब्लम से गुजर रहा है तो उसकी हेल्प करनी है। अभी पार्किंसन डिजीज जो फादर स्वामी को हो रखा है ये एक सीरियस प्रॉब्लम है, तो obviously rights of persons with disability act में मिस्टर स्वामी एलिजिबल हो जाते हैं बेनिफिट लेने के लिए। लेकिन अब ये बात आप बोल के कि rights of persons with disability act में जेल में बंद लोगों की बात नहीं लिखी गई तो ये गलत है। भले ही मिस्टर स्वामी जेल में बंद हो, अगर आप यूएन कन्वेंशन सीआरपीडी को rights of persons with disability act से जोड़ के देखेंगे तो सीधी सीधी बात है, पार्किंसन डिजीज यानी वो पर्सन ऑलरेडी बहुत ज्यादा डिसएडवांटेज है, उसको और डिसएडवांटेज नहीं करना है, ऑक्सिलरी एड प्रोवाइड करना है, वो प्रॉपर तरीके से जी सके, एक डिग्निफाइड, एक डिग्निफाइड लाइफ, ये बहुत जरूरी है, भले ही वो जेल में बंद है। ठीक है, तो ये सब बातें दोस्तों यहाँ पे बोली गई हैं। तो ये जो डिनाइल हुआ है सिपर और स्ट्रॉ का फादर स्वामी को, इसको काफी उठाया गया। वो अलग बात है कि बाद में लॉयर्स ने और जेल अथॉरिटीज ने सिपर और स्ट्रॉ उनको अवेलेबल करवा दिया। कहीं ना कहीं एक तिरासी साल का बूढ़ा आदमी जेल में बंद है इस बीमारी के साथ, उसके केस को टेकअप करने में इतना समय क्यों लग रहा है? प्रायोरिटी बेस पे इस केस को टेकअप करना चाहिए। कहीं ना कहीं सुप्रीम कोर्ट ने हाई कोर्ट को डायरेक्शन भी इशू किए कि भैया तुरंत इस केस को टेकअप करो। तो इतने दिन तक आपने उनके केस को पेंडिंग कर रखा है, वो जेल में बंद है, तो ये भी एक ऐसे फैसेट को पॉइंट आउट करता है हमारे क्रिमिनल जस्टिस सिस्टम कि भैया क्रिमिनल जस्टिस सिस्टम बिल्कुल ही Disabled person की तरफ कॉम्पैशनेट नहीं है। कहीं ना कहीं भले ही हमारे क्रिमिनल जस्टिस सिस्टम में अगर डिले है, कोई बात नहीं डिले है, लेकिन कम से कम इस तरीके के लोग जो कि Disabled है उनके केसेस को भी तो प्रोएक्टिवली टेकअप करिए, वो भी नहीं किया जा रहा। तो ये बातें यहाँ पॉइंट आउट की गई हैं। अगले आर्टिकल पे चलते हैं, regional priorities on the SCO summit. The SCO serves India's quest for geopolitical balance and regional engagement. देखिए ये जो एट मेंबर का ऑर्गेनाइजेशन है शंघाई कोऑपरेशन ऑर्गेनाइजेशन, इसकी हेड ऑफ गवर्नमेंट की मीटिंग को रिसेंटली इंडिया ने होस्ट किया। पहली बार मंडे को ही इंडिया ने होस्ट किया है, तीन साल इसको ज्वाइन करने के बाद। ओके, तो यहाँ पे एक 66 पॉइंट का कम्युनिक इशू हुआ फाइनली, और यहाँ पे बोला गया कि भाई हम लोग एक प्लान डिस्कस करेंगे, डेवलप करेंगे, जिसका नाम है plan of priority practical measures for 2021-2022 to overcome the socio economic, financial and food consequences of COVID-19 in the region.
तो बेसिकली जो मेंबर्स हैं एससीओ के, वो लोग क्या करेंगे, they are committed to strengthening multilateralism and the UN Charter while welcoming the fact that the grouping is now being seen as influential and responsible participant in the modern system of international relations. तो बस भाई यहाँ पे बातें तो देखिए बहुत अच्छी अच्छी करी गई हैं, लेकिन कहीं ना कहीं इस ग्रुपिंग के अंदर कुछ बहुत मेजर इश्यूज हैं। जैसे कि फॉर एग्जांपल हमारे प्रधानमंत्री मोदी जी और पाकिस्तान के प्रधानमंत्री इमरान खान, इन दोनों ने इन मीटिंग्स को अटेंड नहीं किया। क्यों नहीं अटेंड किया? कि बोला गया कि भाई कुछ प्रोटोकॉल मिसमैच है। प्रोटोकॉल मिसमैच क्यों है? क्योंकि भाई अगर आप डेमोक्रेसी की बात करिए तो सिर्फ इंडिया और पाकिस्तान ही डेमोक्रेसी है एससीओ के अंदर, बाकी जितनी भी कंट्रीज हैं या तो वो फॉर्मर सोवियत ब्लॉक को बिलोंग करती हैं, चाइना को बिलोंग करती हैं। तो कहीं ना कहीं हेड ऑफ गवर्नमेंट की मीटिंग में प्रोटोकॉल मिसमैच हो गया और हमारे मोदी साहब को अपनी लोकसभा कॉन्स्टिट्यूएंसी वाराणसी में भी जाना था, तो मोदी साहब ने इस मीटिंग को अटेंड नहीं किया। ऑन बिहाफ ऑफ मोदी साहब वाइस प्रेसिडेंट वेंकैया नायडू ने इसको प्रेजेंट किया और वेंकैया नायडू जी ने स्टेटमेंट दिया कि भाई क्रॉस बॉर्डर टेररिज्म एससीओ का बिगेस्ट चैलेंज है। तो बेसिकली बात यहाँ पे ये है, देखिए एससीओ जैसा ऑर्गेनाइजेशन जहाँ पे हेड ऑफ गवर्नमेंट की मीटिंग हो रही हो और इंडिया में वो मीटिंग होस्ट हो रही हो, वहाँ पे हमारे प्रधानमंत्री मोदी साहब वर्चुअली भी आके उस मीटिंग को ही लीड नहीं कर रहे हैं, तो कहीं ना कहीं इंडिया की तरफ से एक बहुत स्ट्रांग स्टेटमेंट है। ठीक है, वो स्टेटमेंट इनडायरेक्टली बहुत चीजों की तरफ जाता है। वो इस मीटिंग में जो बहस हुई है ना और उन बहस में जो पॉइंट्स दिए गए ना, उन पॉइंट्स के बेसिस पे आपको पता चल जाएगा कि यहाँ पे इंडिया एक्चुअली में कहने की कोशिश क्या कर रहा है। देखिए मोदी जी को रिप्रेजेंट किया हमारे वाइस प्रेसिडेंट साहब वेंकैया नायडू जी ने और उन्होंने बहुत स्ट्रांग ऑब्जर्वेशंस किए क्रॉस बॉर्डर टेररिज्म पे। इन्होंने बोला कि क्रॉस बॉर्डर टेररिज्म एससीओ के रीजन का सबसे बड़ा चैलेंज है। ऑब्वियसली बात है, यहाँ पे पाकिस्तान पे रेफरेंस कर रहे हैं और पाकिस्तान अपना वन पॉइंट एजेंडा कश्मीर लेके चल रहा है। पाकिस्तान बोला कि स्टेट टेररिज्म को बंद करवाइए डिस्प्यूटेड एरियाज में, तो ऑब्वियसली बात है जम्मू एंड कश्मीर की बात कर रहे हैं। तो भैया एससीओ ही एक ऐसा फोरम है जहाँ पे इंडिया और पाकिस्तान की जो आर्म्ड फोर्सेस हैं वो एक प्लेटफॉर्म के अंदर ज्वाइंट एक्सरसाइज करते हैं और इस प्लेटफॉर्म का नाम है regional anti terror structure. Okay, but कहीं से भी भले ही एससीओ का पार्ट हो, इंडिया और पाकिस्तान एक दूसरे के पास आते नजर नहीं आ रहे। और सिर्फ इंडिया पाकिस्तान की बात नहीं है दोस्तों, यहाँ पे इंडिया और चाइना एक दूसरे से दूर होते नजर आ रहे हैं। जब ज्वाइंट स्टेटमेंट आया यहाँ पे एससीओ का, तो कोई भी टेररिज्म का उसमें आप कह सकते हैं कि इंक्लूजन नहीं था। तो मतलब फाइनल ज्वाइंट स्टेटमेंट एससीओ का there was no reference to terrorism. तो जब टेररिज्म को रेफरेंस नहीं है तो मतलब आप इंडिया के इश्यूज को एड्रेस ही नहीं कर रहे हो, पहली बात। दूसरी बात, केवल ट्रेड और इकोनॉमिक इश्यूज को यहाँ पे जोड़ा गया। तीसरी बात, इंडिया ने अपने डिफरेंसेस चाइना को भी यहाँ पे दिखा दिया। बेल्ट एंड रोड इनिशिएटिव का जो पैराग्राफ था इस एससीओ की समिट के अंदर, उस पैराग्राफ पे बहुत सारे एससीओ मेंबर्स ने अपना सपोर्ट दिखाया। इंडिया ने एससीओ की मीट के अंदर बीआरआई पे यानी बेल्ट एंड रोड इनिशिएटिव के अंदर का जो पैराग्राफ था ना उसको एंडोर्स नहीं किया।
मिस्टर नायडू जो कि इंडिया के रिप्रेजेंटेटिव थे इन मीटिंग में, उन्होंने साफ साफ बोल दिया कि हम ट्रांसपेरेंट और ट्रस्टवर्दी ट्रेड प्रैक्टिसेस को फॉलो करेंगे, और ऐसा बोल के एक इनडायरेक्ट जाइब है किसके अगेंस्ट, चाइना के अगेंस्ट। क्योंकि चाइना का जो बेल्ट एंड रोड इनिशिएटिव है, ये दुनिया भर में लोन को सस्ते दामों में बांटना और फिर उन कंट्रीज के एसेट्स को छीन लेना, ये इसकी मोडस ऑपरेंडी है। ओके, फिर अगर आप देखो दोस्तों, SCO is one of the few regional structures India is a part of now, given a decline in its engagement with SAARC, BBIN और RCEP. इंडिया की जो वैल्यू है, या इंडिया की वैल्यू नहीं बोलना चाहिए, इन ऑर्गेनाइजेशंस की जो यूटिलिटी है, South Asian Association for Regional Cooperation की यूटिलिटी कम हो गई, क्यों? इंडिया पाकिस्तान की लड़ाई चलती है। बांग्लादेश, भूटान, इंडिया, नेपाल कॉरिडोर ये काम कर ही नहीं रहा है। RCEP regional comprehensive economic partnership का पार्ट इंडिया है नहीं। तो बेसिकली इंडिया के अंदर यहाँ पे जो स्ट्रेटेजिक ग्रुपिंग है उसमें पार्ट इंडिया किसका बनता है, एससीओ का। तो बेसिकली अपने इमीडिएट नेबरहुड में अगर कंट्रीज के साथ इन्वॉल्व होना है तो SCO one of those regional structures हैं जहां पे इंडिया अपने ट्रेड टाइज को और स्ट्रेटेजिक टाइज को बढ़ा सकता है, स्पेशली सेंट्रल एशियन कंट्रीज के साथ बढ़ा सकता है। इसके लिए international north south transport corridor में भी इंडिया ने पार्टिसिपेट किया है। बट कहीं ना कहीं चाइना और पाकिस्तान के साथ इंडिया के रिश्ते बहुत खराब हैं। पाकिस्तान के साथ तो देखिए गवर्नमेंट पिछले पांच सालों में किसी प्रकार की मीटिंग भी नहीं कर रही। गवर्नमेंट ने पाकिस्तान के साथ बातचीत करने का उम्मीद ही छोड़ दी। गवर्नमेंट को समझ में आ गया कि पाकिस्तान के साथ किसी भी तरीके से इंगेज करके कुछ मिलने वाला है नहीं। बट कहीं ना कहीं शंघाई कोऑपरेशन ऑर्गेनाइजेशन को प्लेटफॉर्म बना के चाइना के साथ बातचीत करने की जरूर कोशिश की गई है। तो जब एलएसी पे स्टैंड ऑफ हुआ तो राजनाथ सिंह जो कि हमारे डिफेंस मिनिस्टर हैं और एस जयशंकर साहब जो कि हमारे फॉरेन मिनिस्टर हैं, वो अपने काउंटर पार्ट से मिले किसके, चाइना के, on the sidelines of SCO meets. तो एससीओ मीट्स इंडिया और चाइना के बीच में एक पोटेंट फोरम की तरह समझ में आ रहा है। हालांकि इससे पहले जो भी एससीओ मीट में इंडिया और चाइना के लीडर्स ने आपस में बैठ के बातचीत की है, ग्राउंड लेवल पे उसका कुछ नहीं हुआ है। ग्राउंड लेवल पे भी गलवान वैली में जो इंसिडेंट हुआ था और जो चाइनीज फोर्सेस इंक्रोच करके इंडिया की तरफ घुस आई थी, वो आज वहीं घुस के बैठी हैं, वो वापस नहीं गई हैं। तो एससीओ मीट पे इस्तेमाल करके इंडिया चाइना ने आपस में बातचीत कर ली, उसका इंडिया को कोई फायदा हुआ नहीं है। तो बस अभी के लिए शंघाई कोऑपरेशन ऑर्गेनाइजेशन की यूटिलिटी बस एक प्रकार से क्या है यूटिलिटी, कि भैया इंडिया का जियोपॉलिटिकल बैलेंस बना रहे। अभी के लिए यह देखा जा रहा है कि जो न्यू दिल्ली है वो वेस्टर्न पावर्स के साथ बहुत ज्यादा अलाइन होता नजर आ रहा है, और कहीं ना कहीं वेस्टर्न पावर्स के साथ इतना ज्यादा अलाइन ना हो जाए कि इमीडिएट नेबरहुड इग्नोर हो जाए, इसलिए इमीडिएट नेबरहुड में अपने आप को अलाइन करने के लिए शंघाई कोऑपरेशन एग्रीमेंट एक बहुत ही अच्छा प्लेटफॉर्म है। बस यही बात यहां पे बताने की कोशिश की जा रही है। ओके, तो ये था आर्टिकल दोस्तों। फिर आगे बात करते हैं स्लो प्रोग्रेस। ये डब्ल्यू एच ओ जो आपका ओरिजिन के बारे में इंक्वायरी कर रहा है कि भाई कोरोना वायरस, हमारा नोवल कोरोना वायरस जिसने दुनिया भर में तरखाट मचा रखा है, ये एक्चुअली में निकला कहां। तो बेसिकली यहाँ पे बात क्या बोली जा रही है, 2003 में जैसा कि मैंने आपको बताया सार्स कोरोना वायरस फैला था और सार्स कोरोना वायरस को हफ्तों में ही पता कर लिया डब्ल्यू एच ओ ने कि इसका ओरिजिन क्या है। इसका एक एनिमल ओरिजिन था, चाइना में आया था ये। उसके बाद In case of MERS corona virus the intermediate host was identified more than year after the first human case was reported. देखिए होता यह है दोस्तों कि मान लीजिए वायरस के ओरिजिन को ढूंढना, तो मान लीजिए आपने ओरिजिन ढूंढ लिया कि वायरस एक एनिमल से आया, फिर एनिमल से वो ह्यूमंस में आया, तो एनिमल से वो डायरेक्ट ह्यूमंस में आ गया या एनिमल और ह्यूमन के बीच में कोई एक और स्पेशीज थी। इस चीज को आइडेंटिफाई करना, इंटरमीडिएट होस्ट को आइडेंटिफाई करना, यह वायरस को ट्रैक करने में काफी मुश्किल होता है। कोरोना वायरस, ये जो नॉवल कोरोना वायरस है, इसको नॉवल कोरोना वायरस क्यों बोलते हैं? कोविड नाइनटीन को नॉवल कोरोना वायरस क्यों बोलते हैं? क्योंकि कोरोना वायरस के और भी स्ट्रेन्स दुनिया भर में घूम रहे हैं। सार्स हो गया एक स्ट्रेन, मर्स हो गया एक स्ट्रेन। अब बात यह है कि सार्स कोरोना वायरस का सोर्स तो आपने एनिमल सोर्स तो हफ्तों में ढूंढ लिया, लेकिन जब बात की जा रही है नॉवल कोरोना वायरस की, भाई 11 महीने बीत चुके हैं और अब तक हमें यह नहीं पता चल पाया है कि इसका सोर्स एग्जैक्टली है क्या। बातें हो रही हैं कि जूनोटिक ओरिजिन है, एनिमल ओरिजिन है इसका, बट क्या एग्जैक्टली एनिमल ओरिजिन है, इस बात के ऊपर कोई भी क्लैरिटी नहीं है। 11 महीने बीत चुके हैं। तो knowing the natural reservoirs and intermediate hosts and the events that allowed the virus to jump across the species barrier important in prevention. यानी कि जब आपको उस वायरस के नेचुरल रिजर्वायर्स पता है, वो वायरस कौन से होस्ट के थ्रू ह्यूमंस को टारगेट करता है ये पता है, तो उस वायरस के साथ बहुत आसानी से आप लड़ भी सकते हो, इफेक्टिवली लड़ सकते हो। बट जब यही बेसिक इंफॉर्मेशन एक वायरस के बारे में हमको नहीं पता है तो उससे लड़ना ऑब्वियसली थोड़ा मुश्किल हो जाता है। अब जब चाइना के वुहान में ये वायरस फैलना शुरू हुआ, यहाँ पे बात ये हो रही है कि डब्ल्यू एच ओ इस बात की इंक्वायरी करेगा कि चाइना के वुहान में ये फैला तो एक्चुअली में आया कहां से। जब कोरोना वायरस फैलना शुरू हुआ, लोगों को होना शुरू हुआ, तो कहीं ना कहीं जो ग्लोबल मेडिकल कम्युनिटी थी और ग्लोबल पॉलिटिकल कम्युनिटी का ध्यान भी थेरेपेटिक्स की तरफ चला गया, वैक्सीन ट्रायल्स की तरफ चला गया, मतलब दवाई बनाने पे चला गया, प्रिवेंटिव मेजर्स पे चला गया कि चलो भैया ये फैल गया है तो कम से कम इसको कंट्रोल करो। लेकिन आज भी ये अच्छी बात सुनने में लग रही है कि डब्ल्यू एच ओ इस बात पे परसिस्टेंट है कि हम पता करेंगे कि ये वायरस कहां से आया। अब डब्ल्यू एच ओ किस हद तक यहां पे चाइना के अगेंस्ट जा सकता है, ये देखने वाली बात है। तो भैया फरवरी में 2020 में एफर्ट्स चालू किए गए, पता करें कोरोना वायरस कहां से आया। अर्ली अगस्त तक W H O completed the mission to lay the ground work for joint efforts to identify the origin. तो अगस्त में ज्वाइंट एफर्ट शुरू हो गए हैं वायरस का ओरिजिन पता करने के लिए। इसकी 2 मेंबर टीम वुहान जाएगी, वहां पे जाके इन्वेस्टिगेट करेगी, लेकिन अब तक तो चाइना सब कुछ दबा चुका होगा। ओवरऑल चाइना पूरे ट्रांसपेरेंसी के साथ चीजों को बाहर आने दे, ये बहुत मुश्किल है। वायरस की इन्वेस्टिगेशन में जो स्टडी होते हैं वो बहुत सारे फेजेस में होते हैं। तो फर्स्ट फेज में शॉर्ट टर्म स्टडीज होंगी जिसमें वायरस कैसे सर्कुलेट होना शुरू हुआ वुहान में, इसके बारे में पता चल जाएगा। और उसके बाद लॉन्गर टर्म स्टडीज होंगी चाइना में ऑन ग्राउंड जाके चाइनीज साइंटिस्ट की कोलैबोरेशन के साथ ये मालूम करने के लिए ये वायरस कहां से फैला। बट चाइना जैसी कंट्री कैसी कंट्री है आपको पता ही, वो तो इंडिया के ऊपर इल्जाम लगाने लगी कि भैया ये जो कोरोना वायरस है वो इंडिया से निकला है, तो भगवान ही मालिक है कि क्या होने वाला है।
कहीं ना कहीं डब्ल्यू एच ओ को अलर्ट करने में चाइना ने देरी कर दी। वुहान में वायरस फैल गया और वुहान चूंकि एक इंडस्ट्रियल डिस्ट्रिक्ट थी, वुहान से दुनिया भर में लोग आ जा रहे थे, उसके चक्कर में पूरी दुनिया में कोरोना वायरस फैल गया। उसके बाद इस इश्यू को इंटरनेशनलाइज और पॉलिटिसाइज किया जाने लगा। डोनाल्ड ट्रंप की ऑलरेडी लड़ाई चली रही थी चाइना के साथ ट्रेड वॉर को लेके, उन्होंने इस लड़ाई को कोरोना वायरस में भी खींच दिया। उसके बाद आप देखिए कि जितना ज्यादा चाइना के ऊपर प्रेशर पड़ा है कोरोना वायरस को लेके, उतना ही ज्यादा चाइना और एडामेंट हुआ है, रिलेक्टेंस हुआ है और उसने उतना ही ज्यादा अपने ऊपर से कोरोना वायरस की रिस्पॉन्सिबिलिटी को हटा दिया। दुनिया भर में कोरोना वायरस फैल गया, ह्यूज इकोनॉमिक कॉस्ट चुकानी पड़ रही है इंडिया और बाकी कंट्रीज जिनकी इकोनॉमी बिल्कुल ही नीचे चली गई है, लोगों की नौकरियां चली गई हैं, लेकिन चाइना किसी भी तरीके से कोई भी हरकत एक रिस्पॉन्सिबल ग्लोबल प्लेयर की तरह नहीं कर रहा है। तो कहीं ना कहीं ये बहुत जरूरी है कि W H O on ground proactively involve होके इस वायरस के सोर्स को पता करने की कोशिश करे। यहां पे किस हद तक चाइना में घुस के इसकी इंक्वायरी की जा सकती है, ये देखने वाली बात है। ओके, अब आप कोरोना वायरस के स्ट्रेन के सोर्स को पता कैसे करोगे? One way to find this out is known to the susceptibility of different animal species. कितनी एनिमल स्पेशीज उस वायरस से इन्फेक्ट हो रही हैं, उस वायरस से अफेक्ट हो रही हैं, अगर आप ये पता करो तो आप कहीं ना कहीं ये पता कर सकते हो कि भाई कोरोना वायरस कहां से ओरिजिनेट हुआ। हम ये देख चुके हैं कि कोरोना वायरस कैट जैसे एनिमल्स को भी अफेक्ट करता है, तो कहीं ना कहीं अगर कैट जैसे एनिमल्स को कोरोना वायरस अफेक्ट कर रहा है तो इस कोरोना वायरस की इफेक्टिविटी बहुत ज्यादा है। और इस चीज के भी चांसेस नहीं है कि हो सकता है ह्यूमन से गया हो ये कोरोना वायरस एनिमल की तरफ। जूनोटिक ओरिजिन इसका बताया जा रहा है कि एनिमल से ह्यूमन से आया हो, हो सकता है ये है कि ह्यूमन से एनिमल्स में गया हो, फिर एनिमल से वापस ह्यूमंस में आ गया हो किसी इंटरमीडिएट स्पेशीज के थ्रू। तो भाई कोरोना वायरस के ओरिजिन के ऊपर अभी भी बहुत बातचीत होनी बाकी है, हम लोग कहीं पे भी क्लोज नहीं है इस बात को जानने में कि एक्चुअली में कोरोना वायरस आया कहां से। ओके, तो ये सब बातें यहाँ पे बोली गई हैं। और फाइनली एक आर्टिकल में चलते हैं दोस्तों, winners to disappoint, giving the Nobel Peace Prize to sitting prime minister और प्रेसिडेंट्स इज इनहेरेंटली रिस्की। ऐसा क्यों बोला जा रहा है? देखिए कई बार ऐसा हुआ है कि नोबेल पीस प्राइज को किसी एक कंट्री के लीडर को दिया गया है उसके एक्सेप्शनल काम को आइडेंटिफाई करने के लिए, हाँ भाई पीस के लिए आप बहुत कुछ अच्छा करके आए हो। जैसे कि इथोपिया के करंट प्राइम मिनिस्टर अबी अहमद साहब, अभी अबी अहमद साहब को जब नोबेल कमेटी ने पीस प्राइज दिया, क्यों दिया? चूंकि इनको बीकन माना गया पीस का। इन्होंने बोला कि इन्होंने इथोपिया में डेमोक्रेसी लाई, इन्होंने बोला कि इन्होंने इरिट्रिया के साथ दोस्ती की। इरिट्रिया जो कंट्री है वो पहले इथोपिया का ही पार्ट था, कई बार मैं इसका नक्शा दिखा चुका हूं आपको। तो Eritrea was a part of Ethiopia, Eritrea बाद में टूट के इथोपिया से अलग हो गया। तो इथोपिया और इरिट्रिया की जहां पे बाउंड्री बनती है वहां पे टीपीएलएफ नाम की इथोपिया की पार्टी बहुत डोमिनेंट है, और टीपीएलएफ वाली पार्टी में टिग्रे पीपल डोमिनेंट है और इनकी काफी लड़ाई है इरिट्रिया के साथ। तो इथोपिया और इरिट्रिया के रिश्ते बहुत खराब थे। मिस्टर एबे अहमद ने इरिट्रिया के साथ रिश्ते करे अच्छे किए, पास्ट को भूलने की बात की, इथोपिया को डेमोक्रेटाइज करने की बात की, और इसके लिए नोबेल पीस कमेटी ने इनको नोबेल पीस प्राइज दिया।
लेकिन अब जब टीपीएलएफ इनके अगेंस्ट खड़ा हो रहा है तो टिग्रे प्रोविंस में एक full fledged large scale military offensive भी लॉन्च कर दिया यहाँ पे अबी अहमद साहब ने। और इसके लिए मोस्ट प्रॉब्ली हजारों की तादाद में लोग मरे हैं, दसों हजारों की तादाद में लोग रिफ्यूजीज बने हैं। कहीं ना कहीं एग्जैक्ट फिगर हमारे सामने इसलिए नहीं आ रहा है क्योंकि बिल्कुल इंटरनेशनल सेंसरशिप लगा दी गई है। ये जो टिग्रे वाला रीजन है इसको कट ऑफ कर दिया गया दुनिया से, किसी को मालूम ही नहीं चल रहा है कि इस रीजन में क्या हो रहा है। बट आराम से हजारों की तादाद एयर स्ट्राइक्स कराई जा रही है। आप सोचिए एयर स्ट्राइक्स होंगी तो सबसे ज्यादा नुकसान किसको होगा, जो लोग वहां पर रह रहे हैं। तो ऑब्वियस सी बात है, यहाँ पे एक पॉइंट उठता है कि क्या अबे अहमद को आपने नोबेल पीस प्राइज देके गलती कर दी, और क्या पहली बार गलती की है नोबेल पीस प्राइज की इस कमेटी ने? इससे पहले भी president Juan Manuel Santos of Colombia, इनको नोबेल पीस प्राइज दिया गया 2016 में। क्यों? क्योंकि उन्होंने डीकेड लॉन्ग सिविल वॉर बंद किया फार्स के साथ। फार्स क्या है? Revolutionary armed forces of Colombia. तो ये आर्म्ड गोरिल्लाज हैं जिनके साथ जो सिविल वॉर था बंद किया। ओके, लेकिन फिर आप बाद में देखेंगे कि सिस्टर सैंटोस की प्रेसिडेंसी में लगातार पैरामिलिट्री फोर्सेस ने एक्सेस किए हैं, ह्यूमन राइट्स वॉयलेशन किए हैं, तो कुल मिला के जो भी स्टेट के अगेंस्ट बोल रहा है उसको दबा रहे हैं। तो जुआन मैनुअल सैंटोस को आपने नोबेल पीस प्राइज तो दे दिया, बट इनकी हरकतें बाद में नोबेल पीस प्राइज वाली जीतने वाली नहीं थी। यहां पे प्रेसिडेंट बराक ओबामा को भी क्रिटिसाइज किया जा रहा है। नोबेल कमेटी ने 2009 पीस प्राइज दिया यूएस प्रेसिडेंट बराक ओबामा को। इसको भी एक कंट्रोवर्शियल चॉइस बोला जाता है, क्योंकि पीस प्राइज मिलने के बाद अफगानिस्तान में अमेरिकन ट्रूप सर्च को ऑर्डर किया ओबामा ने। ओबामा ने अफगानिस्तान में नंबर ऑफ अमेरिकन ट्रूप्स बढ़ाए, एक ब्लडी वॉर वहां चल रहा था उसको उन्होंने खत्म नहीं किया और बढ़ाया। 2011 में मिलिट्री इन्वेंशन किया लीबिया में। ओवरऑल केओस की स्थिति को बनाने में मिस्टर ओबामा ने भी डिसीजन लिए। तो क्या मिस्टर ओबामा को नोबेल पीस प्राइज देना जरूरी था? क्या इस, मैं इसका नाम भूल गया, Juan Manuel Santos of Colombia को नोबेल पीस प्राइज देना जरूरी था? क्या मिस्टर अबे अहमद को नोबेल पीस प्राइज देना जरूरी था? ये बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। और यहाँ पे एक और नाम निकल के आता है, म्यांमार की ऑंग सू की। इनको प्रो डेमोक्रेसी एक्टिविस्ट बोला जाता है। 1991 में ये हाउस अरेस्ट से बाहर निकली, मिलिट्री डिक्टेटरशिप के अगेंस्ट उन्होंने आवाज उठाई और बाद में 2016 में स्टेट काउंसलर बनी। प्रेसिडेंट तो नहीं बनी, अब बनेंगी, लेकिन 2016 में स्टेट काउंसलर बनी। और 2016 में स्टेट काउंसलर बनके उन्होंने पावर शेयरिंग एग्रीमेंट किया मिलिट्री के साथ म्यांमार में। कहीं ना कहीं म्यांमार में मिलिट्री बहुत डोमिनेंट है, वहां की पार्लियामेंट में मिलिट्री बहुत ज्यादा डोमिनेंट है। अब बाद में मिस्टर सुई क्यू को बहुत क्रिटिसाइज किया गया, ये भी नोबेल पीस प्राइज विनर है। लेकिन मिस्टर सू की ने अपनी आर्मी, मतलब म्यांमार की जो आर्मी जनरल्स है, उन्होंने रोहिंग्या के खिलाफ क्यों किए जो किया, जो जो भी उन्होंने ह्यूमन राइट्स वायलेशन किए, इसको डिफेंड किया ऑंग सी क्वी ने इंटरनेशनल एरा में। इस बात पे ऑंग सी क्वी को क्रिटिसाइज किया जाता है।
जो बाहर के एक्सपर्ट्स बैठे हैं वो ये बोलते हैं कि ओंग सी कुई को हमने नोबेल पीस प्राइज दिया है, ये डेमोक्रेसी एक्टिविस्ट हैं, तो ये मिलिट्री जनरल को कैसे डिफेंड कर सकती हैं, और खासकर तब जब वो मिलिट्री इन्वॉल्व है रोहिंग्यास को मारने, मारने में। तो कहीं ना कहीं मिस्टर सू की को भी जो नोबेल प्राइज देने का ऑब्जेक्टिव बताया गया है, जो चीज बताई गई है, वो गलत है। मिस्टर सू की ने अपनी आर्म्ड फोर्सेस को डिफेंड किया, अपनी गवर्नमेंट को डिफेंस किया, कहां पे? At international court of justice. इन्होंने ये बोला है कि रोहिंग्या की जो किलिंग हुई है इसमें मिलिट्री इन्वॉल्व नहीं है, कहीं ना कहीं मिलिट्री को इन्होंने डिफेंड कर रखा। तो यहां पे एक बड़ा सवाल उठता है दोस्तों कि ये जो पॉलिटिशियंस हैं ये सेंट नहीं है, ये धर्मगुरु नहीं है, इनके साथ आप एक लिमिट से ज्यादा पीस एक्सपेक्ट करोगे ये नहीं है। इनके लिए इनकी कुर्सी बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है। तो जब कुर्सी इंपॉर्टेंट हो जाती है तो इनको एक समय पे कुछ अचीवमेंट्स के लिए नोबेल पीस प्राइज दे देना, और बाद में जब ये लोग कोई ऐसा डिसीजन लेते हैं जो कि बिल्कुल ही पीस के बेसिक डेफिनेशन के अगेंस्ट चला जाता है, तो नोबेल पीस प्राइज का ओवरऑल ऑब्जेक्टिव ही खराब हो जाता है। इसलिए जरूरी यह है कि जो सिटिंग प्राइम मिनिस्टर्स हैं उनको नोबेल पीस प्राइज देना रिस्की है, उनको नोबेल पीस प्राइज देने से रिफ्रेन किया जाए। ये बात बोल रही है यहाँ पे श्रीराम चौलाई। मेरा आपको इस आर्टिकल को बताने का क्या एम था, ये जो लोग हैं जिनको नोबेल पीस प्राइज दिया हुआ, इन लोगों के नाम याद रखिएगा, और नोबेल पीस प्राइज देने के बाद इन लोगों ने क्या ऐसे एक्शन लिए कि इनको नोबेल पीस प्राइज देने के एक्ट को ही क्रिटिसाइज किया जा रहा है, ये याद रखिएगा। तो जब ओवरऑल इंटरनेशनल पीस और रिलेशंस का कहीं क्वेश्चन आ रखा होगा ना, आप इस इंफॉर्मेशन को कोट कर सकते हो। तो ये थी आज के डेली एडिटोरियल एनालिसिस दोस्तों। I hope आपको पसंद आई होगी। Thank you for watching, have a great day.